ये डायबिटीज है, कैंसर है, टीबी है, तो उसको वो परहेजी आती है ना खाने के लिए, तो उसमें तो वो खाने का तो उसको सामने इच्छा तो होती है, तो उसको क्या अंतराय है? अंतराय के वजह से ये रोग होता है कि किसके वजह से रोग होता है ये इसमें?
हाँ, खाने का अंतराय आ गया है, सब कुछ है घर में फुल, लेकिन वो खुद नहीं खा सकता है।
तो उसका मुख्य साइंस क्या होता है कि ये रोग होवे तो और खाने को नहीं मिले?
रोग तो अशाता वेदनीय कर्म है और उसे और अंतराय कर्म दो इकट्ठा होता है तब ये होता है, खाना नहीं होता है। ऐसे बीमारी होती है कि वहाँ आपको खाने पीने का बंद, खाखरा खाओ, मूंग की मूंग की दाल खाओ, तेल बंद, घी बंद, सिर्फ सब्जी उबाले हुई खाओ।
तो किसी को वो ब- पूर्व भव में होवे वो अंतराय दिया होता है इसलिए खाने के मिलता है।
पूर्व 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 जन्म का ही है ये सब, पूर्व जन्म से ले आए हैं सब अंतराय कर्म, ये आशाता वेदनीय कर्म।
तो अब जो रोग होवे और खाने को नहीं मिले उसको, तो अब ये अब यहाँ क्या करने का हमको?
कुछ नहीं करने का, खाना मत खाओ। जो डॉक्टर डॉक्टर बोले वही खाओ, अभी पूरा करो, अभी कुछ नहीं हो सकता है।
और मन होवे तो क्या करे?
खाने के प्रति आपकी जो रुचि है उसको निकाल दो, यहाँ तक ही सब कुछ है, इधर नीचे उतरने के बाद तो सब सरीखा ही है।
तो उसको मैं कोई चाबी दो दे, दे दो तो उसमें इच्छा ही नहीं होवे।
हाँ, तो खाने वाला कौन है और मैं खुद कौन हूँ वो जानो। आहारी आहार करता है और मैं खुद निराहारी आत्मा हूँ, उसको सिर्फ जानता हूँ। यह जागृति से खाओ, मैं खाने वाला नहीं हूँ, मैं जानने वाला हूँ, और आहारी खाने वाला है।
तो ऐसा हो हो सकता है कि अपने को ये अंतराय ये भव में आया है, कोई खाने का नहीं है, दूसरे को खिलाए तो वो अंतराय पूर्व ये दूसरे जन्म में वो कट जाता है।
खिलाओ ना खिलाओ अलग बात है, इच्छाएं से आपने अंतराय गिराए हैं, अभी आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी। जो आया वो आपको खुशी खुशी स्वीकार होगा, थाली में जो आया वो आपको स्वीकार होगा खुशी खुशी, तो आपके टूटेंगे अंतराय। अच्छा हुआ तो उछल, अच्छी थाली में बहुत अच्छा भोजन आया तो उछल कूद के खाते हैं, और ना पसंद आया तो मुंह बिगाड़ते हैं, यह राग द्वेष करते हैं।
इसी से हमारा सब अंतराय होता है। खाने के प्रति खाने को तिरस्कार करे, तड़छोड़ मार गिराए उसको, तो उसका तिरस्कार करें, आह ऐसा खाना क्या खाते हैं, क्या बनाते हैं, कुछ अच्छा नहीं खाना बनाते हैं, ये लोग तो ऐसे हैं वैसे हैं। दावत पे जाते हैं, जिसके घर जाते हैं, खाना तो पूरा खाते हैं, डबल खा के आते हैं, लेकिन ओहो कितने कमेंट्स देते हैं, इन लोगों को तो कुछ खाना बनाना आता ही नहीं है, कैसा बनाया, रद्दी बनाया, ऐसी दाल बनाई, ऐसी चावल बनाया, ऐसी पकौड़ी बनाई, सब बोलते जाता है तो कितना वो बिगाड़ता है, खाने पर कितना द्वेष करता है, उसका पर कितना अंतराय गिरता है। जो भी मिला मिला मेरे हिसाब का मिला है, मेरे आज के खाने में, मेरी थाली में जो भी कुछ आता है वो मेरे हिसाब का आता है, मेरे व्यवस्थित का आता है, इसमें किसी का कुछ नहीं चलता है। तो जो भी मिला सो मेरे, मेरा सबसे बड़ा न्याय है, हुआ सो न्याय, मिला सो न्याय, और खुशी खुशी उसको स्वीकार कर लो तो आप सारे अंतराय को तोड़ सकते हो।